नमस्कार स्वागत है आप सभी का अनकेडमी प्लस पर गुद मॉर्निंग सभी को बस मैं बढ़िया आप लोग बताओ प्रैक्टिस होगरा कर रहे हो कि नहीं पजल की जितनी चीजे सिखा रहा हूं उन चीजों की प्रैक्टिस नहीं करोगे तो भूल जाओगे इसलिए प्रैक्टिस करते रहो आप लोगों को भी समझ में आएगा कि कैसे पजल इंप्रोव होती है बहुत जल्दी तो इसे लिए practice करते रहो, practice करने के लिए बहुत सारा content आपके पास available है, आप an academy पर मेरी profile सर्च करोगे, उसमें free courses पर जाओगे, तो 500 puzzles मैंने upload करके महाँ पर रखे हुए, आप उनसे भी practice कर सकते हो, इसके अलावा ये जो series चल रही है, इसकी पुरानी classes के PDF डाउनलोड करके भ ये content बहुत है, YouTube पे search करो, ठीक है, mock test अगर आप solve कर सकते हो, बहुत सारे चीजे है, telegram पे भी share होते रहते हैं, PDF इधर उदर से, तो वो सबसे आप share मदब बना सकते हो, इसलिए daily के daily practice करते रहो, बस कम से कम 10 puzzle, minimum 10 puzzle आपको बनाने है, class के अलावा, pre के, ठीक है, और try करते रह उनको apply करना, खुझ से सोचने की कोशिश करना, timer लगा के solve करने की जरुवत नहीं है, चलिए, तो आज कुछ नया सीखेंगे दोस्तों, एक चीज जो की काफी नये students के लिए काफी beneficial रहेगी, पुराने students भी बहुत सारे जो हैं, जिनको शायद नहीं पता होगा, तो उनको भ हर question तो नहीं बनता है single possibility में, लेकिन maximum questions single possibility में आपके बन जाते हैं, ठीक है, तो maximum questions बहुत सारे आपके questions जो हैं, वो single possibility में बन जाते हैं, अभी 2000 से ज़ादा students हो चुके हैं, ठीक है, तो जल्दी से start करते हैं, बाकी 1200 और आ जाएंगे धीरे धीरे, लेट क्यों होते हैं, मुझे तो यह नहीं समझाता है, टाइम प्याना चाहिए, चलिए तो मैं PDF अप्लोड कर दे रहा हूँ, सोकर उठे हो लगता है, नहीं नहीं, आठ बज़े से उठी हूँ, इतनी देर तक सोंगा तो पापा भागा देंगे, उनका बस एक ही, एक ही चीज़ कहना है, मेरे फादर का जो मैं आप लोगों को भी शायद पहले बता चुका हूँ, सोना कितने बज़े है, वो आपकी चौईस है, एक बज़े सो, दो बज़े सो, तीन बज़े सो, या मत सो रात भर, पर आठ बज़े के पहले उठ जाना है, अब वो आप जानो कितने बज़े सोना है, चलिए इस question को जल्दी से बनाई है, तीन अजार students हो भी गए, बहुत अच्छी बात है भई, आजकल जल्दी आ जाते हैं, वरना तो आने में भी काफी लोग time लगाते है, तो जल्दी जल्दी solve कीजिए, max time इसका जो होगा वो रहेगा, तीन मिनट, maximum time है ना, यह minimum नहीं है, maximum time तीन मिनट, इससे जादा तो लगना ही नहीं चाहिए, चलिए, डन के message इस आने चालू हो चुके हैं, अरे, अच्छा, एक second, माफी चाहता हूँ, यहाँ पर ना, थोड़ा सा गलत है, यह six percent है, यह six है, top floor is six, यह typing mistake है, ठीक है, यह typing mistake है, यह six है, class आज की छोड़ कर बिल्कुल मत जाना, आज ऐसी ऐसी चीज़े बताने वाला हूँ मैं, आप लोग मजा आ जाएगा बस, और क्या बहुत, चलिए, काफी सारे लोगों को done के message आ गए है, चलिए, एक सवाल सभी से, कितने यहाँ पर प्लस के students हैं, जो प्लस वाले हैं, yes कर दीजिए, जो प्लस के students है, academy प्लस वाले members हैं, जो, yes कर दीजिए, 62%, 60-40 का रिश्व है, चैट या, ठारा, लोग करीब करीब 12-1900 students है, आप लोग क्लास में क्यों नहीं आते हो भी, प्लस वाली क्लास में क्यों नहीं आते हो आप लोग, जो रात को होती है, सभी नहीं आते हैं, वहाँ तो 800-900 लाइक दिखते हैं या तो आप लोग लाइक नहीं करते हो आते हो तो, लोटिफिकेशन नहीं आता, अरे तो प्रोफाइल में जाके देखा करो ना, कौन-कौन सी क्लास है, कितने मुझे क्लास है, आज डियाई वाली क्लास है, प्रोफिट एंड लॉस जिसको नहीं आता है, क्लास अटेंड कर लेना, आपकी चोईस है, मैं बोलूंगा नहीं जादा, और जितने भी प्लस वाले हैं भी, ये चीज बिल्कुल मत सोचना न, कि ये फ्री क्लासेस में हम क्यों आएं, ठीक है, क्योंकि ये पजल की सीरीज सभी के लिए है, ये पजल सीरीज मैंने स्टार्ट ही उसले किये, ताकि प्लस वालों को भी फायदा हो, और जो प्लस में नहीं है, उनको भी फायदा हो, इसलिए सीरीज को आप एक तरह से प्लस की ही क्लास चल रही है, ऐसा सोच कर आया 43% लोगों से हो गया लेकिन काफी टाइम दिया है मैंने इतना टाइम लगना नहीं चाहिए जिनको टाइम लगा है देखिए यहाँ पर किस तरीके से इसको सॉल्व करना चाहिए था 6% JKLMNO are living in a different floors of 6th floor building 1st floor is numbered as 1, 2nd floor is 2 and so on till the topmost floor is numbered as 6 ठीक है? Each of them like different fruits, सबको अलग-लग fruits पसंदें, not necessarily in the same order अब यहाँ पर क्या करना है? आपको 6 floor बोला गया है, तो 6 sorry 6, 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है? सबसे पहले तो floors बना लेते हैं अब इसके बाद आपको क्या बोल रहा है? J sits one of the even numbered floor but not on 6th floor J जो है, वो 6th floor पर नहीं है, पर even floor पर है, यानि कि J यहाँ पर हो सकता है, या फिर यहाँ पर हो सकता है अब इसमें अगर मैं minimum possibility बोलूँ तो कहां पर लोगे J को? अगर हम इसमें minimum possibility लगाना चाहें, तो कहां से start करेंगे? 4 वाले गलत, कैसे बोल रहे हो भई 4? आप यहाँ तो class नहीं attend किये मेरी आपने सारी class नहीं किये देखो minimum possibility कैसे check करते है नीचे से और उपर से जो भी close हो, सबसे close हो देखो उपर वाला क्या है? दो floor छोडने के बाद है यहाँ पर नीचे वाला जो है, वो एक floor छोडने के बाद है तो minimum यहाँ पर दिख रहा है आपको? तो जहां minimum है वहाँ से start करते हैं अगर मैं इस condition को लूँगा तो हर question में जरूरी नहीं है कि ऐसा दिख रहा है तो इसी से start करते हैं अगर आप उससे start कर रहे हो तब आपको minimum possibility उसमें लगानी है तो पहले पूरी conditions को पढ़ेंगे आगे आपको क्या बोर रहा है? 2 person sit between J and the one who like apple J और apple वाले के बीच में 2 person है आगे बोर रहा है the person who like papaya is immediate above the one who like banana papaya वाला जो है वो banana वाले के just उपर है ठीक है? just उपर मतलब side में अरो 3 person sit between the one who like grapes and the one who like mango 3 person है grapes और mango वाले के बीच में grapes, 1, 2, 3, यह हो गया mango और क्या बोर है? J does not sit below the person who like guava मतलब guava के उपर ही होगा J आगे आपको बोर है L lives one of the floor above floor of J and like mango L जो है वो J के उपर है और इसको mango पसंद है but not immediate above लेकिन इसके immediate उपर नहीं होना चाहिए ठीक है? आगे आपको बोर है 3 person live between the person who like guava and N guava और N के बीच में 3 person है K does not sit on the odd numbered floor K even पे हो जाएगा अगर odd पे नहीं है मतलब even पे होगा M does not like banana M को banana नहीं पसंद है तो banana हमने कहीं लिखा था यहाँ पर M को cross कर गए अब देखें minimum possibility क्यों ले रहे हैं हम यहाँ पर एक चीज़ को समझे हमको start किससे करना है भई? हमारे पास और कोई ऐसी condition नहीं है जिससे हमें start कर सकते हैं और ऐसी कोई भी condition मुझे नहीं दिखरी जिससे मैं start कर सकता हूँ मेरे पास सिर्फ और सिर्फ यह J की condition दिखरी थी मुझे क्योंकि J था, J के नीचे गुवावा था, J से एक फ्लूर, at least एक फ्लूर छोड़कर उपर L मेंगू होना चाहिए था मतलब चार फ्लूर आपके minimum यहाँ पर fill हो रहे हैं सबसे जादा फ्लूर इसमें आपके fill हो रहे हैं और वो भी condition के साथ कि या तो यहाँ पर होगा या तो यहाँ पर होगा तो minimum कैसे लगाते हैं फिर से बता रहा हूँ इसको देखो, नीचे से एक छोड़कर है, उपर से दो छोड़कर है तो minimum किदर है, इस तरफ है, यहाँ वाले पर लो और start कर दो यहाँ पर J हमने रखा, J के नेचे गुवावा रखना था, यहाँ पर रख दो गुवावा, J के ऊपर, J से इसको सैट करते हैं पहले, J से दो छोड़कर apple, तो apple यहाँ पर आ जाएगा ठीक है, इसके अलावा और आप क्या सैट कर सकते हो, गुवावा से N सैट कर सकते हो, गुवावा से तीन छोड़कर N यहाँ पर हो जाएगा ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजे, grapes और mango के लिए आपके पास कौन सी जगा बचती है, ये और ये, और तो कोई जगा दिखी नहीं रही है, हाँ या ना, जल्दी बोलो, grapes और mango के लिए सिर्फ वही दो जगा दिख रही है, जो मैंने highlight की है, यहाँ और यहाँ और तो कहीं हो नहीं सकता, तो definitely ये जो papaya और banana रखना था, उसके लिए तो ये बीच वाली दो जगा दिखती है आपको, papaya और banana के लिए सिर्फ और सिर्फ यही जगा दिखती है, चलो रख देते हैं भी, यहाँ पर papaya और ये हो गया banana, ठीक है, क्योंकि grapes और mango के लिए तो ग्रेप से यहां पर आ जाएगा अब बचा क्या है आपके पास आपके पास बचा है के इवन पर होना चाहिए इवन वाला सिर्फ और सिर्फ एक ही फ्लोर दिख रहा है यह वाला के को यहां पर रखो लास्ट कुछ बच गिया था हाँ एम जो है वो बनाना नहीं हो सकता तो एम यहां पर आ जाएगा बचा था ओ यह आपका स्वाल उमित तो समझ में आया होगा विदिन बन टू वन मिनट एक से देवर मिनट जादा से जादा इस से जादा आपको नहीं मिलेगा अब यहां पर बात यह होती है कि जेको अगर उपर लेते तो गलत क्या होता अगर हम जेको उपर लेते तो गलत क्या होता भी देखो सही हो गया तो बहुत अच्छी बात है लेकिन गलत जो हुआ है वो भी तो आपको देखना पड़ेगा कि गलत होता क्यों तो उस चीच को भी फटाफट देख लेते हैं हम ठीक है हमेशा जब भी भी आप question बनाते हो ना तो दोनो possibilities check किया करो बनाना तो एक ही है आपको सही आ गया ठीक है लेकिन गलत क्यूं हो रहा था उस चीट को check जरूर की अगर उससे कुछ नया सीखने को मिलता है हमेशा तो जे को अगर हम यहां पर ले रहे होते तो होता क्या जे से जस्ट उपर तो एल मैंगो है नहीं मतलब डेफिनिटली आपको यहां पर एल मैंगो लेना पड़ता है हा या ना जे के इमेडियेट उपर में नहीं है इसका मतलब यही होता है कि जे के उपर है एल लेकिन इमेडियेट उपर नहीं है मतलब डेफिनिटली टॉप पे चला गया एम एल मैंगो अब मैंगो से देखो आपको क्या पता था तीन छोड़कर ग्रेप्स रखना था वन टू थ्री छोड़कर यहां पर हो गया ग्रेप् पर के सिर्फ और सिर्फ यही पर आ सकता है और तो कोई जगह है नहीं आपके पास हाया ना यहाँ पर रखोगे तीन छोड़कर N के लिए कोई जगा नहीं है यहाँ अगर आप गुआवा रखते हो तो N आपका यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर हो गया N बचा क्या आपके पास? आपके पास बचा था M और O बचा था ठीक है? जे से दो छोड़कर Apple चाहिए था जे से दो छोड़कर Apple कंडिशन गलत हो गई यह वाली मतलब यह कंडिशन गलत हो रही है समझ में आया कि गलत क्यों हुआ क्यों कि जे से दो छोड़कर Apple नहीं हो पाएगा तुरंत ही समझ में आता है भी तुरंट समझ में आता है देखो फिर से एक बर फटा फट बता रहा हूँ फिर अगले question पर चलेंगे उस पर और एक नहीं चीज सीखाऊंगा मैं ठीक है वेट करना भगना नहीं कोई भी देखो जे को अगर मैं यहाँ पर लेता ना तो जे से उपर आपको क्या पता है कि immediate नहीं हो सकता तो अगर जे के immediate उपर एल नहीं हो सकता मतब डेपिनेट ल यहाँ पर होता mango यहाँ पर होता और mango से तीन छोड़कर आपको क्या चाहिए था grapes चाहिए था यह grapes हो गया आपका तो अब ऐसे case में आपके पास बचा क्या है भई गुवावा से तीन छोड़कर N के प्राय कर जल्दी झालओफंग से तेस्ट्से.. कि एज़ कि यह जदाका है खब लेने घखवावारा महीं अचाहिए झास बज़ कोगर कहा ही चलिए, डन के मेसेजिस आने चालो हो चुके हैं यहां पर अटेंडेंस है अभी 3700 देखिए एक चीज़ यहां पर ना बहुत अच्छी वाली आप लोगों को मैं बताऊंगा ध्यान से सुनिएगा देखते साथ आप लोग बनाओगे हैं ना क्वेश्चन को क्या बोल रहे हैं आपर 8% E, F, G, H, I, J, K, L are sitting in a circle table but not necessarily in the same order some of them are facing towards the center and some are facing outside ठीक है कुछ अंदर की तरफ देख रहे हैं कुछ बाहर की तरफ देख रहे हैं तो यहां पर हम सबसे पहले एक circle बना लेते हैं अब दुस्तो आठ लोगों का यहां पर circle है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ठीक है बोल क्या रहा है आपको G sits second to right of H, G sits second to right of H, H के second to right पे G बैठ है 2% sit between I and J, I और J के बीच में 2% बैठते हैं, L is neither an immediate neighbor of K nor of I, L is neither an immediate neighbor of K, L जो है वो K का immediate neighbor नहीं है और I का भी immediate neighbor नहीं है, ठीक है K sit third to left of I, K जो है वो third to left में बैठता है I, K, तो ऐसा बनेगा, तो definitely यह right side होगा, हाई है ना जल्दी बताओ जब आपको बोल दिया है, I से left की तरफ में K है 2% छोड़कर, तो अगर I से 2% छोड़कर आपको J भी रखना है तो आप इसको ऐसे K के गोद में तो नहीं बैठा होगी, definitely अलग तरफ ही बैठा होगी उसको, जब तक condition note होती है, time over, अरे तो time देखो, main चीज़ी होती है, practice नहीं है ना, भी practice जैसे जैसे करो भी fast होने लग जाएगा, J faces to F, J जो है यह F को face कर रहा है, ठीक है, E sit third to left of G, E जो है वो third to left में है, किस से G से, E sit third to left of G, immediate neighbor of E face outside, E के immediate neighbor जो है यह outside face करते है, F doesn't sit next to G, F जो है वो G के next नहीं बैठता, मतलब की, अगल बगल बें नहीं होगा, E faces to K, E जो है वो K को face कर रहा है, अच्छा, अब मुझे एक चीज़ बताओ दोस्तों, I जो है वो outside face कर रहा है, हाँ या ना, कुछ लों मुलेंगे, सरा आप answer देख लिए और नहीं, बिना answer देखें, यहाँ पर यह बताया जा सकता है, कि I का direction outside ही होगा, क्यों होगा, बात यह होती है, कि आपको हर type की चीज़ों के बारे में पता होना चीज़ पजल में कैसा कैसा, कितने conditions हैं, क्या क्या चीज़े हैं, जैसे कि I, I जो है, यह outside क्यों होगा, simple सी चीज़ है दोस्तों, ध्यान से देखेगा, I जो है, I से 2% छोड़कर K है, left की तरफ में, I से 2% छोड़कर left की तरफ में K है, यह देखो, I से 2% छोड़कर left की तरफ में K है, और K के सामने वाला जो person होगा, वो E होगा, K के सामने वाला person E होगा ना, और देखो, E के अगल बगल वाले outside face कर रहे हैं, E के अगल बगल वाले outside face कर रहे हैं, अब अगर मान लो मैं इसको E को, यहाँ पर I को अगर मैं ऐसा रखता ना, तो भी वही case होता, same case होता, ध्यान से देखना हूँ, वही अगर मैं I को inside लेता हूँ, तो दो छोड़ के left में K यहाँ पर हुआ, K के सामने तो E आएगा, E के अगल बगल वाले तो out face कर रहे हैं तो I को in कैसे ले सकते हो, ले ही नहीं सकते, यह condition देखते साथ समझ में आनी चाहिए, दिमाग में आनी चाहिए, यह सब चीजे practice से ही आएंगी, जब तक आप practice नहीं करोगे, तब तक यह सब चीजे आपके पल्ले नहीं पढ़ने वाली बिल्कुल भी, यह सब चीजे practice से आती है, जब आप दिमाग लगाते हो, अगर आप दो दो तीन तीन ऐसे बना बना के solve करते रहोगे, तो आप दिमाग लगा नहीं रहे हो, और दिमाग नहीं लगा रहे हो, तो exam में यह सब चीजे आप सोच ही नहीं पाओगे, आप बस बन सामने e है, मतलब definitely वो i का neighbor हो रहा है, यह देखो, i से 2 छोड़ कर k, k के सामने e, तो वो i का neighbor हो गया, तो definitely i outside face कर रहा होगा, बाहर की तरफ से भी देख लो, i से left की तरफ 2 छोड़ कर k, k से सामने में e आ रहा है, मतलब इसका neighbor outside face करेगा ना, बस चलो, फटा-फट बना देत e जो है, वो 2 छोड़ कर g बैठा होना चाहिए, तो भई अब यहाँ पर देखना है, यह j के सामने f था, j के सामने f को आप यहाँ पर बैठा दो, ऐसा, ठीक है, अब देखो, h से 1 छोड़ कर आपको g चाहिए, h से 1 छोड़ कर आपको g चाहिए, वो भी right की तरफ में, कौन स जगह पर l नहीं आ सकता, तो l सिर्फ यहीं पर आएगा, तो अब g के लिए कौन सी जगह बचती है आपके पास, और h के लिए कौन सी जगह बचती है, ध्यान से देखो, भई f के बगल में g नहीं हो सकता, यह देखो, f के बगल में यहाँ पर g नहीं हो सकता, definitely g यहाँ पर आएगा, बचा क्या आपके पास, एक नाम क्या बचा, पहले नाम सेट की अगरो, उसके बाद direction अपने आप हो जाते हैं सेट, h बच रहा है, h को यहाँ पर रख दो, अब देखो, h के right में g था, मतलब definitely inside, क्योंकि h के right में g है, g के left में e था, तो g के left में e कब होगा, जब g जो है, बाहर की तरफ देख रहा होगा, तभी इसके left में होगा, हाया ना, होगा ना, अब देखो, g के left में e हो चुका है, i के left में k हो चुका है, यह देखो, i के left में k हो चुका है, अब direction कैसे set करोगे, बाकी और किसी का, अगर आपको direction set करना है, तो कैसे करोगे, कैसे करोगे यह देखो यहां पर दिया हुआ है यह कहां गया है अरे कंडिशन यह कहीं पर थी इफेसेस टू के मतलब यह दोनों एक दूसरे को फेस कर रहे हैं और कुछ बता सकते हो इसमें और कुछ बता सकते हो जल्दी बताओ जे और एफ का यह वाली कंडिशन देखो भई आमने सामने थे तो क्या फेस वाला देख रहा है बिल्कुल देख रहा है जे फेसेस टू एफ तो कितने लोग बाहर देख रहे है भई इसमें कितने लोग बाहर देख रहे है G बाहर देख रहा है, I बाहर देख रहा है, G बाहर देख रहा है, I बाहर देख रहा है, और कौन बाहर देखेगा, L बाहर देख रहा है, तीन लोग बाहर देख रहे हैं, बाकी सारे के सारे अंदर की तरफ फेस कर रहे हैं, अभी जिसको भी नहीं समझ में आया, एक बार मैं फटा-फट रिपीट करूँगा दोस्तों ध्यान से देखना, ठीक है, फटा-फट रिपीट करूँगा ध्यान से देखना, इसके बाद एक और चीज़ सीखने को मिलेगा फ्लोर वाले अरेंडमेंड में, ठीक है, तो वेट करिएगा, जाईएगा मत, देखो, जब आपको पत है, जब आपको पता है कि I, K, 2% छोड़कर K होना चाहिए, और उसके सामने E है, अगर मैं I को यहाँ पर रखता हूँ, डायरेक्शन भूल जाओ अभी, डायरेक्शन भूल जाओ बिल्कुल थोड़ी देर के लिए, अंदर है, बाहर है, मतलब नहीं है, I को बस यहाँ पर ह पानता हूँ, तो भी क्या हो जाएगा, K के सामने E, E का neighbor है यह, मतलब outside, definitely I जो है, वो outside ही face करेगा, तो इसको बाहर की तरफ face करा दो, 2% छोड़कर left में K हो गया, 2% छोड़कर right में J हो गया, J के सामने F था, दोनों एक दूसरे को face कर रहे थे, ठीक है, K के सामने E था, यह दोनों जगा पे नहीं आ सकता, तो L सिर्फ यहीं पर आएगा, G F के बगल में नहीं आ सकता, मतलब यहाँ पर नहीं आ सकता, तो G सिर्फ यहीं पर आएगा, H सिर्फ यहीं पर आएगा, H के right में G था, तो यह ऐसा देखेगा, और G के left में E था, तो यह बाहर की तरफ face अजय रे गुस्केंट इनकोक्न झीज पनलेंको 17 परàiणन待 जुक पराब होईमा झाचिछ केबकर शूले सकते हैं देखें दोस्तों एक चीज़ का मैं आप लोगों को यहाँ पर डाउट क्लियर कर देता हूँ, काफी लोगों के मन में डाउट आ रहा है, ध्यान से सुनिएगा, जब आपको कोई कंडिशन ऐसी देता है ना, कि E faces K, एक फेस के बोल रहा है, मतलब कि यह E जो है वो K को face कर रहा है, अगर K का आपको कोई direction नहीं मिल रहा है, मतलब डेफिनिटली K भी इसी को face करेगा, आप किसी भी puzzle में इस PHP कर सकते हो, फिर भी मैं एक बहुत मुदर आंसर कर लेता हूँ, सही है या नहीं है एक बार चेक कर लो भी L बाहर की तरफ देख रहा है G बाहर की तरफ देख रहा है और I बाहर की तरफ देख रहा है इसके अलावा J और F अंदर की तरफ देख रहे हैं K और E अंदर की तरफ देख रहे हैं एच भी अंदर की तरफ देख रहा है। क्योंकि देखिए, प्रॉब्लम क्या होती है, यहाँ पर, यह मेंस का question नहीं है, मेंस का question अगर होता है, तो बात अलग हो जाती है, क्योंकि मेंस के question में कुछ न कुछ उससे related condition देता है, बट यहाँ पर क्या होता है, यह तो आप लोगों को पूरा बकायदा clearly mention करेगा, कि e and k faces each other, ठीक है, ऐसा पूरा, यह तो आपको clearly mention करेगा e and k faces each other, बट अगर आपको सिर्फ ऐसा लिखा है ना, कि e faces k, मतलब e जो है, वो face कर रहा है k की तरफ, e faces k का मतलब क्या है, e जो है, वो k की तरफ face कर रहा है, बट k का direction अगर आपको नहीं मिला, तो मतलब k भी इसकी तरफ face कर रहा है, facing का मतलब क्या होता है वही, इस चीज को समझेए, facing का मतलब क्या होता है, जब तक k के बारे में यह नहीं बोलेगा ना, कि वो बाहर हो रहा है, जब तक वो आएगा नहीं आपके आंसर में कि यह बाहर देख रहा है, तब तक आपको यही मान के चलना है, कि यह दोनों एक दूसरी की तरफ face कर रहे हैं, अगर वो ऐसा proof हो जाता कि हाँ, यह बाहर की तरफ देख रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, वरना faces में हमेशा आमने सामने एक दूसरे को face कर रहे हैं, आप मुझे face कर रहे हैं, मैं आपको face कर रहा हूँ, अगर मैं बोलता हूँ, I am facing to you, इसका मतलब क्या है, मैं आपको देख रहा हूँ, तो जब तक आपका direction नहीं पता चल में इतना ध्यान नहीं होता है, question type करते समय कुछ-कुछ गल्तियां हो जाती है, तो थोड़ी बहुत चीजों में यहाँ पर गल्तियां हो सकती है, बट exam में नहीं होती है, सब चीजों की गल्तियां, ठीक है, तो exam में clearly mentioned रहेगा, आप लोगो, चलिए, तो done के messages आने और इसमें एक चीज़ बताऊँगा आप लोगों को, जो की काफी लोगों को पता होगा, जिनको नहीं पता है उनके लिए काफी अच्छी चीज़ है, हमेशा ध्यान रखेगा इस को, है ना, कित्ते लोगों के होगा थायर, एक बार फिर से ए पोल मार करो तो, कित्ते लोग कट हो गया solve उनती जी हाँ वो मुझे भी लग रहा है थोड़ा सा कि शायद उसमें E&K faces each other उना चाहिए था मैंने शायद typing में ही गलती कि ये कुछ तो में भी हो सकता है but condition satisfy क्योंकि answer वैसा ही बना हुआ है तो मुझसे गलती हो गई होगी में भी typing में चले काफी लोगों कहो गया है निकिता जी नहीं हो पा रहा है ऐसा देखो आप जब तक सोचते रहोगी नहीं हो पा रहा है तो नहीं होगा एक confidence आना चाहिए आपके अंदर में आप जब बाकी लोग कर रहे हैं तो मुझसे भी होगा महनत करेंगे definitely होगा क्यों नहीं होगा देखो वो कोई अलग तो है नहीं वो भी इंसान है आप भी इंसान हो गई ठीक है न भगवान ने सबको एक जैसा बनाया है चहरा एक नहीं दिया दिमाग एक नहीं दिया लेकिन दिमाग का अगे क्या बोर है क्यों हो लिफ्स इन अ प्राइम नंबर के फ्लोर पर रहता है ठीक है लिफ्स जस्ट अबाव द फ्लोर इन विच आर लिफ्स वो आर के जस्ट ऊपर रहता है 4% live between Q and O Q और O के बीच में 4% रहते हैं M lives at odd numbered floor M जो है ये एक odd number के फ्लोर पर रहता है बट below floor number 4 यानि की 3 पे होगा या तो 1 पे होगा आगे क्या बोर रहता है N doesn't live at even numbered floor S जो है ये even पे नहीं रहता मतलब कि ये odd number के फ्लोर पर रहता है अब देखे दोस्तों यहाँ पर ना काफी लोगों को ये लगता है कि सर बहुत fast बढ़ा रहे हो बट दोस्तों देखे एक चीज़ को समझे अगर आप fast समझ नहीं सकते तो fast बना नहीं सकते इसलिए आदत लगाओ दो दिन नहीं समझ आएगा तीन दिन नहीं आएगा चार दिन नहीं आएगा एक हफता नहीं आएगा लेकिन उसके बाद जब समझ में आने लगेगा तो आपकी speed भी वैसे ही बढ़ेगी तो जिस तरीके कि आप जैसी चीजे सीखते हो ना वैसा आप करते हो वही बचपन से बच्चा जो language सीखते है वही बोलता है ना बच्पन में उसको अगर तमिल सिखा रहे हैं तो तमिल अच्छे से बोल लेगा और आज अगर मैं तमिल सीखना चालू करूंगा तो मुझे पता नहीं कितना टाइम लगेगा तो वही चीज होती है जैसा आप सीखते हो वैसा आप करते हो इसलिए आदत डालो बड़ी speed में सीखने की मदब तेजी speed में सीखने की दो चार पांच दिन नहीं समझाएगा यार कोई दिक्कत नहीं है फिर से repeat देख लो class को थोड़ा time extra जाएगा but speed बहुत ज्यादा जल्दी बढ़ेगी आप देखो 10 floor बोला है सबसे पहले तो यहाँ पर यह चीज मैं आप लोगों को सम देखे इसमें एक चीज सिखाओंगा आप लोगों को इसको ध्यान से देखिए आप लोग बस देखे आपको बोला क्या है यहाँ पर condition कौन सी दिया हुआ है m जो है वो 1 या 3 पर हो सकता है मतलब की m जो है वो यहाँ या फिर यहाँ हो सकता है और q जो है वो कहाँ पर हो सकता है q एक prime number पर होना चाहिए r के just उपर होना चाहिए हाँ या ना है होना चाहिए अब देखिए यहाँ पर हम ऐसा सबसे नीचे से अगर मैं q की बात करूँ तो सबसे नीचे से prime number कौन सा होता है 2 होता है 2 एक prime number होता है हा या ना सबसे पहले 2 पर होता है ना prime number यहाँ से start कर सकते है चलो ध्यान से देखना भई अगर यहाँ पर हम q को रखते है ठीक है तो r यहाँ होता ऐसे case में m यहाँ पर चला जाता अब यह वाली condition को ध्यान से देखेगा दोस्तों यह वाली जो condition होती है जितने भी लोगों को नहीं समझ में आती है s के उपर उतने ही लोग है t के नीचे जितने लोग है तो इसका मतलब क्या होगा s और t कहा कहा आएंगे इनकी possibilities मैं बता रहा हूँ आप लोगों को हमेशा इसको check करने का तरीका ऐसा रखना आपको कभी problem नहीं होगी जल्दी check कर पाओगे s और t की जो place होगी न वो या तो ये वाली होगी या तो ये वाली होगी या तो ये वाली होगी या फिर ये वाली होगी हमेशा अगर ऐसी कोई condition दी न कि s के उपर जितने लोग t के नीचे उतने लोग तो हमेशा ये चीज आपका ऐसा ही होगा ठीक है यह समझ में आए कि नी यह जो मैं बोलाओं अरे यार आर क्यू पर क्यों है ठीक है ठीक है जलो इसको एक काम करते हैं इसको चेंज कर देते हैं नीचे से चेक करना है न हमको हमको नीचे से चेक करना है यह देखो मैंने क्यू का क्या बोला था क्यू प्राइम नंबर पे तो प्राइम नंबर क्या होता है ठीक है अब यह चीज को समझो यह जो मैं समझाना चाहरा हूँ इस पर फोकस करिए अभी क्या बोला है आपको यहाँ पर आपको बोला है एस के उपर जितने लोग टी के नीचे भी उतने ही लोग है इसका मतलब क्या होता है कि यह ऐसा ही बनेगा हमेशा या तो यह दोनों जगा पे होंगे कौन कहा होगा उससे फरक नहीं पड़ता सिर्फ प्लेसेस को देखिए टैन पे है तो वन पे एक होगा अगर नाइन पे एक है तो दूसरा वाला टू पे होगा अगर एट पे है एक तो तीसरा वाला यहाँ पर होगा सेवन्थ पे है तो फोर्थ पे होगा और सिक्स पे है तो फिफ पे होगा इन दोनों में से कोई एक परसन ठीक अब यहाँ पर देखिए दोस्तों अगर हमने यह कंडिशन ली ना कंडिशन एलिमिनेट कैसे होती है जल्दी से जल्दी वो चीज़ बता रहा हो द्यान से अगर इस चीज को आप समझ गए ना यह जो मैंने बनाया है अगर इस चीज को आप समझ गया अच्छे से, यह बनानी की जरुवत नहीं होती है, देख की समझ में आ जाता है, यार, condition मेरी गलत होगी, मैंने इसको गलत जगा पे लिया है, एक और उपर बढ़ाना पड़ेगा, समझ में आया कि नहीं आया, नहीं आया तो पूछ लो, फिर के उपर 9 लोग है न, तो definitely T यहाँ पर होगा, क्योंकि T के नीचे 9 लोग चाहिए, तो यह मैंने बनाया ऐसा, तो ऐसा cases जब भी दिखते न, यह condition आप जब भी लिखते हो, इस type की, S के उपर जितने लोग, T के नीचे उतने लोग, तो इसका यह हमेशा condition होता है, इस चीज क पर होगा, बट जैसे ही आपने Q को 2 से start किया, Q को यहाँ रखे, R को यहाँ रखे, M को यहाँ रखे, भई आपकी यह वाली तीन लाइन तो गई, यह तीन लाइन गई न, S और T तो आप रख नहीं सकते, क्योंकि एक प्लेस तो यह वाली fill हो गई है, यहाँ पर आप S या T म मैं बैठा हूँ, समझ मैं आए कि नहीं, तो यह तीन जग़ा पे अगर आपने already चीजों को set किया हुआ है, तो यह तीन जग़ा पे कोई हो नहीं सकता, अब जैसे Q से आपने यह O set किया, आपको पता चल गया, M और O के बीच में 3 है, तो Q और P के बीच में भी 3 होंगे, तो पहली बार है, इसलिए आप लोगों को थोड़ा सा दिक्कत होगी, और एक आद बार question इस type का अगर जब भी आएगा न, तो आप लोगों को मैं समझाओंगा फिर, फिर से समझाओंगा इसी चीज को, ठीक है, इस पर थोड़ा सा और काम करेंगे हम ताकि हमको और अच्छे स समझ में आईए, तो यह condition जैसी गलत हुई, अब हम क्या करेंगे, देखो, condition जैसी गलत हुई, तुरंट पता चल जाएगा कि condition गलत हो रही है, जैसी गलत हो रही है, तो आप क्या करोगे, अब आप यहाँ पर रख दो Q को, और यहाँ पर रख दो R को, भई 2 प्राइम था औ हमने Q को, और यह M को हम रख देंगे यहाँ पर, ठीक, अब Q से आपको क्या पता है, चार छोड़ कर O चाहिए था, 1, 2, 3, 4 छोड़ कर यहाँ पर आपको O मिल गया, तो M से आपको कितने दूरी, M से O की दूरी देखो कितनी है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो Q से, P की दूरी भी 7 होन Q से, M से O का देखना है, 1, 2, 3, 4, अच्छा, 6 का गैप था, मैं 7 गिन दूरी था, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सही है, मैं 6 का गैप था, 7 मैं गिन लिया था, तो M से, आपको बोला है न, यह देखो, M से, HIGHLIGHTER ले ले लेते, M से O का गैप जितना भी होगा, तो M से O का गैप क दिख रहा है आपको, तो definitely Q से, P के बीच में भी 6 का gap आपको दिखना चाहिए, तो Q से P, मतलब P यहाँ पर आ जाएगा, टॉप पे, आ गया P यहाँ टॉप पे, यह condition आपकी set हो गई, यह condition set हो गई, यह condition set हो गई, यह condition set हो गई, अब बचा क्या आपके पास, यह S और T वाले को आप set कर सकते हो, S और T वाले को set कर सकते हो न, भई देखो, आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए N odd पे, ध्यान से देखना भई, N odd पे चाहिए, तो अगर आपको N odd पर चाहिए, तो कहां पर मिल सकता है N, कौन सी जगह है जहाँ पर N सेट होगा, सिर्फ एक ही जगह दिख रही है, और कोई जगह बची नहीं रही है, कैसे, वही देखो, N जो है, वो S और U के नीचे होना चाहिए, 9th पे तो हो नहीं सकता, वही हमको S भी चाहिए, फिर U भी चाहिए, तो 9th भी नहीं हो सकता, 7th भी नहीं हो सकता, तो अब इन तीन में देखो, odd कौन सा दिख रहा है, सिर्फ और सिर्फ यह दिख रहा था, तो आप यहां पर N को रहा है, अब इस से आप मुझे यह बता सकते हो भी, कि S और T कहां पर सेट होंगे, इस वाली lines को देखो अच्छे से, देखो यह वाली line आपकी फिलो चुकी है, यह वाली line आपकी फिलो चुकी है, यह वाली line आपकी फिलो चुकी है, और यह वाली line आपकी फिलो चुकी है, तो इस सा मतलब, S यहां पर आएगा, T यहां पर आएगा, यही वाली line होगी न, यूज यह देखो, बाकि चारो line आपकी फिलो चुकी थी, और N से उपर ही आपको S चाहिए था S यहीं पर आ सकता है और क्या बचाता S के उपर U चाहिए था जो बच गया उसको यहाँ पर रखो वेखो यह सारी की सारी चीज़े Understanding से आएगी दिमाग लगाना पड़ेगा धीरे धीरे आपको टाइम लगेगा थोड़ा सा समझने में चीज़ों को लेकिन जब समझ जाओगे आप से तेज बजल बनाने वाला फिर और कोई हो नहीं सकता आपको सिर्फ और सिर्फ चीज़े समझ में आनी चाहिए तोड़ा बहुत उपर नीचे होगा भी 30-40 सेकंड का फरक पड़ जाता है लिखने में, कंडिशन पढ़ने में, सोचने में लेकिन प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी है लास्ट क्वेशन एक और बनाते हैं जल्दी से बनाईए इसको जल्दी से एक बार फटा फट बनाईए दो से तीन मिनट का समय सर्टेन नमबर वाला क्वेशन सिंगल पॉसिबिटी क्या होता है, सिंगल पॉसिबिटी वन्दब एक लाइन सिंगल बस अरे यह तो कुछ नहीं है, यह तो हल्वा वाला क्वेशन एंग दम इजी है यह इजी है, मैंने ट्रिक्य वाला दिया ही नहीं, मैंने आज सिंपल ही दिया है क्योंकि पहले बार सर्टेन वाला करवा रहा हूँ आप लोगों को यह बड़ा सिंपल सा है, इसमें कुछ भी नहीं है देखो, बॉक्स ट्रिक्ट आपको तब लगानी होती है, जब आपको इवन और ना दिया हो मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ, जब आपको इवन फ्लोर, और फ्लोर, ऐसा टाइप का इवन या और नमबर इस टाइप का दिया रहते है, तो बॉक्स ट्रिक लगानी की ज़रूत नहीं है, वो तो डायरेक्ट ही इतना आसान पढ़ जाता है, क्या आपको certain puzzle difficult उनके लिए है, certain puzzle difficult उनके लिए है, जो सोचते नहीं है, जो दिमाग नहीं लगाना चाहते है, उनके लिए difficult है, आप अगर दिमाग लगाओगे, आपके लिए सबसे easiest puzzle यही होगा, क्योंकि पूरा जो actual दिमाग का use होता है, uncertain वाले puzzle पे होता है, certain number वाले puzzle पे, चलिए, काफी लोगों का solve हो गया, दोस्तों किते लोगों कोई हो गया, yes कर दो एक बर जल्दी से, speed languages पर depend करता है, क्या, languages पर depend करता है, देखो, depend ऐसा है नहीं है, जैसे अब मैं अगर हिंदी में पढ़ूँगा, तो मुझे थोड़ा सा time लगेगा, एक पंती में एक निश्चित संक्या में व्यक्ति बैटे हैं, सभी कमोकुत्तर की ओर है, उन में से कुछ अलग-अलग फल पसंद करते हैं, यह चीज ऐसा है कि आप जिस language में पढ़ते हो न, उस language में पढ़ता तो जादा fast पढ़ सकते हो, आप जिसकी प्राक्टिस करोगे उतना उतना फास्ट आप पड़ पाऊगे तो यह आपके उपड़ी पैट करता है चलो स्टार्ट करते हैं दोस्तों जिनसे जिनसे बन गया बहुत अची बात है जिनसे नहीं बना ध्यान से देखे वही इधर देखो क्या बो रहा है असर्टे नंबर ओफ परसंस अर सिटिंग इन लाइन और फेसिंटू नौर्थ सम अफ दम लाइक डिफरेंट फ्रूट्स बी जो है वो सेकंड टू राइट में बैठा है किस से सी से ठीक है सी हुव लाइक एपबल सी को एपबल पसंद है आगे आपको क्या बोरा है फौर परसंस असर्टिंग बिफ्रूट्स बीच में चार परसंद है और आपको बोर रहा है एस इट्स फॉर्थ फ्रॉम एन एक्स्ट्रीम एंड जो है यह फॉर्थ एंड से फॉर्थ में ठीक है आगे आपको बोर रहा है सेवन परसंस से इटिंग बिफ्रूट्विन एंड परसंद ए और ग्रेप्स के बीच में साथ परसंद है दबर समुलाइक ग्रेप्स यह हो गया था देर एज मनी परसंद राइट ऑफ परसंद ग्वावा एज लेफ्ट अफट ऑफ सी ग्वावा के राइट में जितने भी लोग हैं उतने ही सी के लेफ्ट में हैं बी सिट्स इमिडियत लेफ्ट ऑफ दी इसका मतलब क्या है बी के Immediate Left में ऐसा बैठा हुआ है डी उलाइक पिर र डी को पियर पसंद है इस इमिडियत लेफ्ट ऑफ बी ए जो है वो Immediate Left में होगा कि नहीं होगा इस एंड पीडियों कि थर्ड पे है आपको बोल रहा है यह जल्दी बताओ यस और नो कियो नो चो नो भी क्या बुलाइए इस इमेडिये लेफ्ट अव बी एंड इस थर्ड तो दे लेफ्ट अव एंड यस वाले कितने है यस कर दीजिए जो नो वाले है नो कर दीजिए यहर क्वेशन तो ध्यान से पढ़ लेते शुरू की तीसरी लाइन को ध्यान से देख लो भाई नौर्थ है तो एंड से थर्ड लेफ्ट इस एंड से अगर मैं थर्ड लेफ्ट पर जाओंगो तो इधर हवा में थोनी बैठाओगे यार कैसी बात करते हो यार कैसे कर दे रहे हो कैसे कर दे रहे हो अगर आपको बोला है सबके सब नौर्थ की तरफ देख रहे हैं तो इस एंड से अगर मैं ऐसा यह देखो क्या बोला है थर्ड टू दे लेफ्ट ओफ एक्स्ट्रीम एंड तो एक्स्ट्रीम एंड से थर्ड टू लेफ्ट इधर हावा में बठा था हो यह लटका दोगे क्या है उसको इगो पॉसिवली नहीं है न यहीं से होगा न यहीं वाले एंड से पहला लेफ्ट मतलब थर्ड टू लेफ्ट ओफ एक्स्ट्रीम एंड बोला इसका मतलब क्या होगा थर्ड टू लेफ्ट ओफ एक्स्ट्रीम एंड मतलब क्या होगा fourth place होगा हाँ एक place बस यहाँ पर बनेगी एक मट रुख जाओ एक place बस यहाँ पर बनेगी और कुछ नहीं बनेगा नहीं यार third two left of X screen end से third two left यहाँ पर भी मैंने गलती कर दी यार लिखने मैं typing mistake हो जाती ही चलो हिंदी बाले को एक बार देख लेते हैं अंतिम छोर के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, हिंदी वाले पल्लों में नहां पर गलती कर दी लिखने में, अंतिम छोर के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, तो तीसरा स्थान कौन सा होगा, तीसरे स्थान पर फोकस करिए भई, तीसरा स्थान कौन सा होगा, हाँ इंग्लिश में थोड़ा जगलती हो गई लिकने में टायिपिंग हो जाता है यार गलती ह्कट किर में से तो अन्टिम छोर के बाएं से तीसरे स्थान का मतलब क्या होता गाै थीसरे स्थान मतलब थटाइब थ मलेफ संदॉत क्रों फ्रम एस is third place from extreme end, ऐसा होना चाहिए, third place from extreme end, third left from, जो भी है यार, English में अब convert कर लो, मेरे कोई इतनी English नहीं आती, ठीक है, extreme left से third place पर होगा, left की तरफ, ठीक है, अन्तिम छोर के 22, अब इसको मैं कैसे convert करो, मुझे नहीं बता, अन्तिम छोर के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है, तो तीसरे स्थान पर आपको बैठाना है, ठीक है, और यहाँ पर अगर मैं तीसरा स्थान, left की तरफ में count करो, तो पहला, दूसरा, तीसरा, यह तीसरे person पर E आ गया, ठीक है, अब इसके बाद देखो, यह चीज तो आपकी सेट हो गई, तो D पर PR को रख दो, C पर आप Apple को रख दो, अब बचा क्या आपके पास, इसके बाद क्या सेट कर सकते हो, जल्दीस बताओ, एक चीज और, इसमें भी वो वाली condition लगी, कि जो पिछले वाले question में गाने बताया था, अरे, end से left की तरफ बोला है न, हिंदी में पढ़ो न, हिंदी में सही है, इंग्लिश में गलत है, ज़्यादा तर हिंदी में गलत होता है, आज इंग्लिश में गलत है, हिंदी में सही है, थर्ड, अरे, left end नहीं है न, फिर बार बार भई सवाल करते हो यार, हिंदी वाले को पढ़ो ना हिंदी वाले को पढ़ो फई इंगलिश वाला गलत है हिंदी वाले को पढ़ो अंतिम छोर के बाएं से तीसरे स्थान पर बैठा है तीसरे स्थान किस तरफ बाएं से तीसरे स्थान बाइं की तरफ तीसरा स्थान कौन सा होता है बही एक दूब दाया मुझे तूब नहीं पता है आप लोगों को अचा चलो एक मिनट छोड़ो ! सब आप लोगों की बात मान लेते हैं चलो ठीक है आप prochain लोगों की बात मान लेते हैं। आप लोगों की बात माल लेते हैं छोड़ दो चलो है, यह लाइन है, left-hand से ले लेते हैं, 1, 2, 3, यहां पर होगा E ऐसा बोल रहे हो? हो गए यहां पर ही ऐसा बोर रहो ना अरे हां वाले नो वाले रुख जाओ ना अभी ऐसा बना लेते हैं पता चल जाएगा सही है की गलत है हम जो ले रहेते हैं वो सही है कि यह सही है देख लेंगे थोड़ी देर में पता चल जाएगा ठीक है तो E को यहां पर ले लेते हैं तो E से क्या हो जाएगा भई, C यहाँ पर आ जाएगा, ऐसा, उसके बाद B यहाँ पर आ जाएगा, ऐसा, फिर यहाँ पर आ जाएगा D, ऐसा, ठीक, अब देखो, अगर C यहाँ पर आ चुका है, इस तरफ से second पे, तो definitely इस तरफ से second पे, यहाँ पर Guava आ जाएगा, क्योंकि Gu इनको पहले नाम रख देते हैं, यह PR है, और यह Apple है, यह थोड़ा भूँ टाइपिंग हो गएगा, क्योंकि मिस्टेक हो जाता है, मैं खुद से ही यह सब को बनाता हूँ, PDF अगर मुझे कोई बना-बना के PDF नहीं देता, यह लो सर, इसको पढ़ा दो, ठीक, खुद से बना A हो जाएगा, होगा की नहीं होगा, 1, 2, 3, 4, A from end, 4th from end, किस end से हमको नहीं पता था, लेकिन end पर तो है, यह confirm हो गया, अब देखो, पीर से आपको 4% छोड़कर grapes रखना है, पीर से 1, 2, 3, 4 छोड़कर हमको क्या रखना था, grapes रखना था, यह grapes हो गया, चार छोड़कर grapes हो गया, अब देखो, A और grapes के बीच में 7 लोंग है, तो A और grapes के बीच में 7 लोंग कैसे हो जाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और यह 7, A से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, यह हो गया आपका, ठीक, क्या गलत है, क्या सही है, देख लो भाई, अब आप, कितने लोग हो रहे हैं, ओर लैफ हो सकता है, ओर लैफ होगा तो 7 परसन कैसे लोग है, यार यह जो है, वो, 4th, end, end से 4th पे हैंना, तो कैसे ले सकते हो आप, ले ही नहीं सकते है, क्या गलत है, बताओ चलो, गलत क्या है, मुझे पता है क्या गलत है, क्या गलत है, कुछ गलत नहीं है, यार, question में गलती है, बस और कुछ नहीं है, मुझसे गलती हो गई है, बता तो रहा हूं बार-बार फिर भी वही चीजे लिखते हो गया कुछ घरत नहीं है यह लोगों ने बोला भी सर लेफ्ट से होगा लेफ्ट से लेली राइट से लोगे तो भी बन जाएगा लेकिन अगर इस question को देखो तो काईदे से जो मुझे लिखना चाहिए था न वो गलती हो गए भी गलती हो गए यार बाफ कर दो हो जाता है समझना चाहिए भावनाओं को समझो E states immediate left of B end is third place left from extreme end ऐसा कुछ होना चाहिए था यह third to the left of extreme end यह left से आपको third में नहीं बोला है न third to the left of extreme end बोला है आपको तो extreme end से third to left में first second third यहाँ पर आपका E आएगा ऐसा बनाना चाहिए आपको इसलिए गलत है यह तो आप इस तरफ से बनाओगे सही हो जाएगा यह इसको थोड़ा सा सुधार दूँगा English को मैं आप लोगों को यह question PDF के form में मैं आप लोगों को दे दूँगा उसमें थोड़ा सा सुधार के मैं देख लूँगा कि actual सही में क्या था तो उससे आप लोगों को भी थोड़ा doubt जो है वो clear हो जाएगा ठीक है और कोई doubt है इसमें question में समझ में आया no doubt चलिए ठीक है तो इसी के साथ इसको class को खतम करते हैं भी बाकी मज़ा आया की नहीं है थोड़ी सी गलतियां थी आज के PDF में उसके लिए मापी चाहता हूँ तो कल से कोशिश करूँगा कि PDF मतलब डालने के पहले एक बर मैं चेक कर लूँ कि कुछ भी गलती ना हो ठीक है टीम मेंबर से चेक कर वा लूँगा मैं नया सीखने हूँ मिला कुछ इसमें तो answer सहीं भी है भी यह typing mistake ही होगी क्योंकि answer तो सहीं दिख रहा है c e b d third from left चलो कोई बात नहीं चलिए तो आप में से जो भी अनकेड़ी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए इंट्रेस्टेट हैं दोस्तों तो आप इस code का इस्तेमाल कर सकते हो BC10 का मेरा जो core से परसो start होने वाला है आठ तारिक तो eighth को start होने वाला है miss मत करिएगा दोस्तों पूरा reasoning complete reasoning वहापर आप लोगों को सीखने को मिलेगा आठ तारिक से चालू हो रहा है अगर आप one year का सब्सक्रिप्शन लेते हैं उसकी fee से 6000 जिसमें कि आपको 600 का discount मिल जाएगा 5400 आपको price पड़ेगा और अगर आप 2 साल beginner हो तो ही 2 साल का लेना इसकी fee से 7200 और 720 का इसमें discount आपको मिल जाएगा 6480 रुपए आपको पड़ेगा 2 साल के लिए और यह आपको पड़ेगा एक साल के लिए तो यह 2 साल तक या एक साल तक आने वाले जितने भी मेरे courses हैं चाहे pre के courses हो, चाहे वो mains के courses हो, चाहे वो maths के courses हो, चाहे वो reasoning के courses हो, आपको सारे के सारे देखने को मिलेंगे तो अभी आठ तरीक से मेरे दो batches चालो रहे एक reasoning का चालो रहा है complete reasoning, prelims का ठीक है, और complete DI, data interpretation, prelims का सारे exam में काम आएगा ये सारे exam में, ये दो course है साब के सारे exam में काम आएगे चाहे IBPSP हो, चाहे SBIP हो, कुछ भी हो, तो DI वाला जो course है, इसमें 100 DI के set में आप लोगों को solve करवाऊंगा, और 100 DI के set में आप लोगों को home bag दूँगा ठीक है, इसके अलावा दोस्तों इसके अलावा और क्या चीज़ था हाँ, इसके अलावा दोस्तों, 2 जुलाई से मेरे एक course आ रहा है complete course, complete reasoning का तो वो भी आप access कर पाऊगे और आप दूसरे teachers की भी classes देख सकते हैं ऐसा नहीं है कि आपने ये code उसकी है तो आप सिर्फ मेरी classes देख पाऊगे, नहीं आप सारे teachers की classes देख सकते हो, पुराने courses जो खतम हो चुके हैं और जो आने वाले courses सब कुछ आप देख सकते हो, complete, complete तो दो जुलाई से complete reasoning का भी batch आ रहा है जिसमें 30 classes होंगी और ये जो course रहेगा, ये pre plus mains दोनों के लिए रहेगा, SBIPO के लिए pre plus mains 30 classes देड़ घंटे की सुबे 10 बजे से साड़े ग्यारा बजे इसका timing रहेगा और ये वाला जो है आपका ये वाला reasoning का इसका time है देड़ बजे से, देड़ बजे से 3 बजे तक 8 तारीक से चलो हो रहा है और maths का जो DI वाला course है, इसका भी सुबे 10 से साड़े ग्यारा time रहेगा ठीक है, तो ये वाले जो दो batches है आठ तारीक से जो चालो हो रहे है ये Monday, Tuesday, Wednesday को होंगी classes और ये वाली Thursday, Friday, Saturday को होंगी classes और अभी already मेरे 2 mains के high level वाले courses चल रहे हैं अगर आप high level के classes देखना चाहते हो mains की, actual जो exam का level होता है PO का तो वो अभी classes चल रही है, आप रात को classes वो वाली देख सकते हो आप बताने वाले थे हैं फिर first sequence क्या है sequence क्या है मतलब रात को 6 बजे profit and loss की class है high level DI की और उसके बाद कोई आज free class नहीं है आज कोई free class नहीं है दोस्तों क्योंकि आज मैं 3 class वाईसे लेने वाला था लेकिन due to आज test है तो due to test मैंने आज कोई class नहीं रखी फिर तो कल कोशिश करेंगे कि कल दो class लेंगे और कल आप लोगों की सुबह साड़े दस बजे नहीं होगी class कल का timing जो रहेगा आप लोगों को banking chronicle telegram channel पर पता चल जाएगा तो banking chronicle telegram channel जॉइन कर लीजे और आज के जितने भी questions मैंने कराया थी यह सब मेरे ही mock test के थे banking chronicle mock test उनको थोड़ा सा modify करके मैंने करवाया था तो banking chronicle mock test.com यहाँ पर जाकर आप लोगों चाहें तो purchase कर सकते हैं उसमें भी आप BC 10 code लगा सकते हैं अभी off पी चल रहा है आज last है वो तो BC 10 से आपको yearly वाला जो test है सिर्फ prelims के test है मेरे अगर आपको इसी level के questions देखने है real exam level के तो आप चाहें देखने जाए गई all subject हाँ, सारे subject आप किसी भी subject की पढ़ाई कर सकते हैं अगर आप subscription लेते हैं तो subscription का मतलब ही यह होता है कि सब कुछ access मिल जाता है आपको जैसे Netflix का आप subscription लेते हो तो सारी सारी चीज़े मिल जाती ना किसी की भी picture देखो चाहे सल्मान खान की देखो चाहे सनी देखो सब कुछ मिल जाता है बस वही चीज़ है अब आप चाहे आप अनकेडमी पर आका आप मेरी classes देखो चाहे आप Kapil Kaatpal सर की classes देखो चाहे आशी सर की classes देखो चाहे Wi-Fi Study की classes देखो आपको जिसकी देखनी है आप उनकी classes देख सकते हो वह आपकी 24 से फिर और इससे फाइदा ये मिलता है कि आपके पास इंडिया के top educators बहुत सारे educators यहाँ पर पढ़ा रहे हैं तो उनमें आप खुद चूज कर सकते हो कि आपको किस से पढ़ना है आप सबकी classes देख के decide कर सकते हो भी किस से आपको समझ में आ रहा है ठीक है क्योंकि बात ही होती है कि जरूरी नहीं हर किसी को मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आए तो यह बात हो जाती है कि आप देखो दो-चार दिन आप मुझे देखो दो-चार दिन आप दूसरे teachers को भी देखो आपको जिन से अच्छा लगता है समझना आप उनसे समझो improvement खुद में आपको दिख जाएगा maths के लिए भी बिल्कुल आप follow करो दो-चार दिन देखो main क्या होता है न पता है बच्चे न यह कर लेते हैं कि अपना पहले ही बना लेते हैं कि नहीं हम कोई follow करो ऐसा नहीं मत किया करो यार क्योंकि आपका career है न आप पहले देखो तो सही उसके बाद decide करना कुछ दिन follow करो देखो उसके बाद decide करो ठीक है चलिए तो बाई खतम करते हैं class को all the best सभी को बहुत सारे student आये थे आज मज़ा आ गया आज काफी कुछ सीखने को भी मिला चलिए बाई ठीक है six month का price क्या न बहुत जादा पढ़ जाता है इसलिए मैं उसको recommend नहीं करता है करी 4800 का वो होता है 480 अगर उसमें discount कर दोगे तो कितन हो जाता है 4300 के आसपास तो 4300 का ये ले रहे हो इससे अचा 5400 का आप एक साल कलो न क्योंकि उसमें सारे exams कवर हो जाएंगे हर exam की courses आपको मिल जाएंगे और वैसे ही beginners के लिए क्या है 5400 में एक साल कले रहे हो इससे अचा आप 6480 का दो साल कलो क्योंकि आपको क्या है 2 साल का तो preparation मान के चलो burden नहीं रखोगे न जब अपने उपर तो तैयारी अच्छे से होती है अगर आप पहली सोच लोगे न मेरे को 6 मैंने निकालना है तो pressure में इंसान नहीं कर पाता लेकिन अगर वही आप अपने आपको free छोड़ दो एक दम्हा भी मेहनत अच्छे से करेंगे बठांगे जब होना है selection तब हो जाए तो हो जाएगा बहुत जल्द होगा arithmetic का batch लाओंगा भी arithmetic देखो मेरे हिसाब से देखो सब की अपनी अपनी choice होती है arithmetic पर focus करते हैं जादा मैं arithmetic पर focus नहीं करता है मैंने कभी नहीं किया ना मैंने अपने preparation के time पर किया ठीक है कभी नहीं किया मैंने और ना मैंने अपने students को करवाया और बहुत सारे students selected हैं बिना उसके भी तो ऐसा जरूरी नहीं है कि उसी पर आपको focus करना है तो वो सबकी अपनी अपनी चोईस है, वो उनकी चोईस है, वो मैट्स के टीचर, वो अपने हैसाब से गाइड करते हैं, मैं reasoning का भी टीचर हूँ, मैट्स का भी टीचर हूँ, और एक student भी रह चुका हूँ, तो मैं हर तरीके से आपको गाइड करता हूँ, तो सबकी अपनी अ मैंने उनसे पूछा था कि सर आप arithmetic मतलब जो है इस पर मुझे कितना focus करना चाहिए क्योंकि मुझे समझ नहीं आता मुझसे सारे question नहीं बन पाते तो उन्होंने यही बोला था मुझे भाई तेरे को PhD गर नहीं कि तेरे को paper निकालना है मैंने बोला sir paper निकालना है तो उन्होंन तो बिल्कुल करिए उसको क्योंकि देखिए जैसे जिसको puzzle अच्छा नहीं लगता वो सोचते है puzzle को skip कर देते, puzzle ऐसी चीज़े skip कर नहीं सकते आप, मजबूरी है, हाँ mains में तो कर सकते हो, mains में पूरे puzzle skip करो, मैं तो खुद ही बोलता हूँ, mains में puzzle पूरे skip करो, बस घर पे बनाओ, घर पे बनाने से understanding बढ़ेगी, इसलिए घर पे बनाओ बोलता हूँ, बाकी एक्जाम में तो पूरा skip मारो, बाकी चीज़ों को पहले बनाओ, फिर time बचे तो ही आप puzzle को बनाओ, लास्ट में, पेमें आप्शन में coins आते हैं, हाँ coins में, आपका सिर्फो सिर्फ 10% ही कम होगा, लैस होगा, ठीक है चलो, खतम करते हैं दोस्तों, thank you friends, all the best, मिलते हैं फिर कल की class में, कल की class किते बज़े होगी, telegram channel banking chronicle, join कर लिजे,